सऊदी वीज़ा एप्लीकेशन अब VFS के थ्रू प्रोसेस होगा। अगर आपको सऊदी का वीज़ा स्टम्प करवाना है तो आपको VFS ऑफिस में जाके डॉक्यूमेंट्स और पासपोर्ट सबमिट करने होंगे। पूरे इंडिया में नौ VFS सेंटर हैं जहां पे सऊदी वीज़ा एप्लीकेशन प्रोसेस होता है। जो भी VFS सेंटर आपके सिटी के नियर बाय है, उनका ऑनलाइन आप अपॉइंटमेंट ले लीजिए और जिस दिन का अपॉइंटमेंट है जाके अपना डॉक्यूमेंट्स, पासपोर्ट सबमिट कर दीजिए। आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप ऑनलाइन उनके वेबसाइट से अपॉइंटमेंट शेड्यूल कर सकते हैं। ये एक नया प्रोसेस है, अभी भी इनका वेबसाइट फुल्ली फंक्शनल नहीं है, बहुत सारे इश्यूज अभी भी हैं। वीडियो को आप कंप्लीट देखिए, मैं आपको बीच-बीच में जहां पे इशू है उसको एक्सप्लेन करूंगा। मैंने उनको एक ईमेल भी लिखा है, वो भी आपको दिखाऊंगा कि कौन-कौन से सवाल मैंने उनसे पूछा है। तो इनका वेबसाइट का जो लिंक है मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप चेक कर लीजिएगा। ऐसे आप गूगल में अगर VFS तहसील अगर लिखेंगे सऊदी वीज़ा तो आ जाएगा, उसमें क्लिक कर लीजिए। उनके होम पेज में एक आपको इम्पोर्टेंट नोट आएगा, उसको ओके कर लीजिए। और इस पेज में बहुत सारे लोगों को ये कन्फ्यूजन रहता है कि यहाँ पे क्या सेलेक्ट करें, कौन सा कंट्री सेलेक्ट करें। ये मान के चलिए कि ये एक लैंग्वेज सिलेक्शन का पेज है, तो यहाँ पे आप इंडिया इंग्लिश सेलेक्ट कर लीजिएगा। उनके होम पेज में यहाँ पे शेड्यूल अपॉइंटमेंट का ऑप्शन, हमें अपॉइंटमेंट शेड्यूल करना है तो उसी के बारे में डिस्कस करेंगे। ये एक नोटिफिकेशन है जिसमें ये बताया है कि जब आप अपॉइंटमेंट शेड्यूल कर लेंगे तो कहाँ से अपना एक्नॉलेजमेंट आप प्रिंट कर सकते हैं, कहाँ से आप वो रीप्रिंट कर सकते हैं। ओके, यहाँ तक तो सब कुछ ठीक है। यहाँ पे आप अपना नेशनलिटी सेलेक्ट कर लीजिए, इंडिया मैंने सेलेक्ट कर लिया। और ये एक बहुत ही ज़रूरी पार्ट है जहाँ पे आपको वीज़ा कैटेगरी सेलेक्ट करना है। कुछ वीज़ा कैटेगरीज है यहाँ पे, आप अगर देखेंगे तो यहाँ पे वर्क विजिट वीज़ा नहीं है, उम्रा वीज़ा नहीं है और भी बहुत सारे वीज़ा कैटेगरी नहीं है, बिजनेस वीज़ा नहीं है। यहाँ पे पर्सनल विजिट एक वीज़ा कैटेगरी है, री एंट्री वीज़ा है। ये री एंट्री वीज़ा बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है क्योंकि अगर आप इसका डॉक्यूमेंटेशन जो देखेंगे, जो मैं आपको आने वाले वीडियोस में बताऊंगा, तो जो लोग इंडिया में फंस गए थे कोविड के समय, आ नहीं पाए, जिनका वीज़ा एक्सपायर हो गया, तो उनके लिए ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ओके, मैं आने वाले वीडियोस में जब डॉक्यूमेंट्स बताऊंगा तब आपको समझ में आएगा। यहाँ पे रेसिडेंट एक है और रेसिडेंट वीज़ा है, ये दोनों में क्या अंतर है पता नहीं, ये सवाल मैंने उनसे पूछा है। स्टूडेंट वीज़ा है और टूरिस्ट वीज़ा है। यहाँ पे आपका बिजनेस वीज़ा नहीं है, वर्क विजिट नहीं है, लेकिन फैमिली विजिट वीज़ा का नाम प्रिसाइसली नहीं लिखा हुआ है, पर्सनल विजिट लिखा है। अगर आपको याद होगा जब मुंबई का कॉन्सुलेट ने एक सर्कुलर पब्लिश करा था जिसमें उन्होंने ये बताया था कि 20 अप्रैल से बिजनेस वीज़ा और फैमिली विजिट वीज़ा भी VFS के थ्रू प्रोसेस होगा, तो ये शायद अपडेट होगा। तो यहाँ पे मान लीजिए मैं पर्सनल विजिट सेलेक्ट कर लेता हूँ डेमो के लिए, तो उससे पहले मैं आपको वो ईमेल दिखा देता हूँ।
ये एक ईमेल है जो मैंने सारे VFS सेंटर्स को भेजा, दिल्ली वाले को भेजा, कोलकाता, कोचिन, अहमदाबाद, बैंगलोर, चेन्नई, हैदराबाद, लखनऊ एंड मुंबई, इन सारे को मैंने भेजा ये चीज़। और आपको मैं दिखाता हूँ कि इन ईमेल्स में मैंने क्या लिखा है। कुछ आठ सवाल मैंने उनसे पूछे हैं। पहला मैंने पूछा है कि अपॉइंटमेंट का स्लॉट्स जो है अभी तक अवेलेबल नहीं है, अगर मैं आपके आगे जो मैं आपको दिखाऊंगा तब समझ में आएगा। और बायोमेट्रिक्स क्या मैंडेटरी रिक्वायरमेंट्स है, क्योंकि बायोमेट्रिक अगर मैंडेटरी हो जाएगा तो बहुत डिफ़िकल्टीज होंगे लोगों को कि अपने गांव से उठ के उनको नियर बाय VFS सेंटर जाना पड़ेगा। पहले क्या होता था, पासपोर्ट भेज देते थे किसी एजेंसी वालों को, वो काम करवा देता था। और मैंने और भी बहुत सारे सवाल पूछे हैं उनसे कि कौन कौन से वीज़ा कैटेगरीज हैं, out of nine VFS centre कौन कौन से VFS सेंटर किस किस वीज़ा कैटेगरीज के लिए एप्लीकेशन सेलेक्ट कर रहे हैं, ये सारे क्या डिफरेंस है जो रेसिडेंट और रेसिडेंट वीज़ा में, ये सारे डिटेल्स मैंने उनसे पूछा है और उनसे रिक्वेस्ट करा है कि 17 अप्रैल तक आप आंसर दे दीजिएगा। ओके, तो आ, ये था ईमेल जो मैंने उनको भेजा है। जब आएगा आंसर तो आप लोगों को क्लियर करूंगा। यहाँ पे सऊदी मिशन है, ये भी एक इम्पोर्टेंट पैरामीटर्स है, क्योंकि जब हम लोग सऊदी में जब वीज़ा अप्लाई करते हैं तो वहाँ पे मिशन सेलेक्ट करते हैं, क्या मुंबई होगा या दिल्ली होगा। तो यहाँ पे अपने हिसाब से आप सेलेक्ट कर लीजिए। मैं यहाँ पे मुंबई सेलेक्ट करता हूँ, ओके। और यहाँ पे I am not a robot में क्लिक कर दीजिए। कार पूछ रहा है तो ये ये ये, ओके, इनको आप वेरीफाई कर दीजिए। अब यहाँ पे आएगा, देखिए ये सारे सेंटर्स का कि dates no slots configured, okay, इसका मतलब पता नहीं क्या है कि इनका स्लॉट्स ही अवेलेबल नहीं है। और यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो मुंबई, बैंगलोर, कोचिन, चेन्नई, हैदराबाद एंड अहमदाबाद ही है। लखनऊ कहाँ गया है ना, और और भी एक दो मिसिंग है यहाँ पे। तो ये हो गया। तो यहाँ पे आप नीचे अगर जाएंगे तो यहाँ पे एक टिक करना है, वो टिक करके कंटिन्यू कर दीजिए। इसके बाद कुछ गाइडलाइंस यहाँ पे लिखे हुए हैं कि आप कितना बार रीशेड्यूल कर सकते हैं, नहीं कर सकते हैं। ऐसे आप पांच बार अपना अपॉइंटमेंट को रीशेड्यूल कर सकते हैं, छठा बार आप नहीं कर सकते। लाउंज के लिए आप कर सकते हैं लेकिन नॉर्मल कैटेगरी के लिए नहीं कर सकते। यहाँ पे I have read and agree वाला ऑप्शन को चेक कर दीजिए और एक्सेप्ट कर दीजिए, ओके। यहाँ पे आपको ईमेल आईडी पूछेगा, ठीक है, ईमेल आईडी लिख दिया है। और यहाँ पे बोल रहा है एप्लीकेंट पासपोर्ट नंबर, जो पासपोर्ट नंबर है वो लिख दूंगा मैं। यहाँ पे कोई भी सा भी लिख देता हूँ डम्मी वाला, three one six one nine six, okay, और एक नंबर होगा ये। अब यहाँ पे I am not a robot में क्लिक कर दीजिए और कंटिन्यू कर दीजिए, okay. A verification code has been sent to this email ID. जो ईमेल आईडी हमने लिखा है उस पर एक वेरिफिकेशन कोड गया होगा, वो वेरिफिकेशन कोड में यहाँ मुझे यहाँ पे एंटर करना है। तो एक बार मैं उसे देख लेता हूँ।
तो यहाँ पे ये एक वेरिफिकेशन कोड है, इसको मैं यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ, ठीक है, कॉपी कर लेता हूँ और यहाँ पे जाके पेस्ट कर देता हूँ। इसके बाद वेरीफाई कर दीजिए। ओके, जब आप वेरीफाई कर देंगे यहाँ पे तो यहाँ पे आप वीज़ा कैटेगरी दोबारा से सेलेक्ट नहीं कर सकते, पहले जो सेलेक्ट कर रहे थे वही हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे आपको अगर एक मेंबर से ज़्यादा है तो आप उनको सेलेक्ट कर सकते हैं फैमिली में, नहीं तो इंडिविजुअल में। इंडिविजुअल में सेलेक्ट करेंगे तो यहाँ पे मैं नेक्स्ट कर दूंगा। ये आप इस साइड अगर देखेंगे यहाँ पे तो यहाँ पे सारा प्रोसेस है। देखिए एक हो गया वीज़ा डिटेल हो गया, स्पॉन्सर डिटेल, एप्लीकेंट डिटेल और फोर्थ स्टेप में आता है कि आपका अपॉइंटमेंट डिटेल, ठीक है। तो इसको मैं क्लियर कर देता हूँ यहाँ पे। और यहाँ पे बताया गया इन्विटेशन और प्री अप्रूवल नंबर, ये भी आपको ध्यान देना है कि ये नंबर है आपका ये वाला जो वीज़ा डॉक्यूमेंट्स नंबर होता है वो आपको लिखना होगा। ये दस डिजिट का नंबर होता है, इसको आपको यहाँ पे लिखना है। तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ one two three four five six seven eight nine ten. Okay, एक डमी नंबर मैंने यहाँ पे लिख दिया है। यहाँ पे स्पॉन्सर आईडी आपको लिखना है, मतलब मान लीजिए अगर मैंने यहाँ से वीज़ा भेजा है तो मैं अपना इकामा नंबर लिखूंगा two four seven four two four seven four one six three five one. कितना नंबर होता है ये भी डमी मैंने एक इंटर कर दिया। ओके, इसके बाद नेक्स्ट क्लिक कर देंगे। नेक्स्ट क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको एप्लीकेंट का डिटेल लिखना पड़ेगा जो कि पासपोर्ट में लिखा हुआ है, जो कि आपका वीज़ा डॉक्यूमेंट में लिखा हुआ है। फुल नेम, सेकंड नेम और जो भी ऑप्शनल है यहाँ पे, जेंडर आपको सेलेक्ट करना है, मैरिटल स्टेटस आपको सेलेक्ट करना है। ओके, ये सारे डिटेल्स आप सेलेक्ट कर लीजिए। रिलीजन्स आप सेलेक्ट करना है आपको, जो भी डिटेल्स है उसको मैं एक्सप्लेन नहीं करूँगा, बहुत ही सिंपल सा यहाँ पे डिटेल्स है, क्वालिफिकेशंस हैं, ऑक्यूपेशंस हैं, जो डिटेल्स है वो आप सेलेक्ट कर लीजिएगा। ओके, यहाँ पे आपका सऊदी मिशन जो मुंबई सेलेक्ट किया था वो आप चेंज नहीं कर सकते। Port of entry, okay, port of entry यहाँ पे आपका क्या रहेगा, है ना, दमाम रहेगा, जद्दा रहेगा, क्या रहेगा वो सेलेक्ट कर लीजिए। ट्रांसपोर्टेशन मोड बाय एयर, जो भी डिटेल्स है आप वो सेलेक्ट कर लीजिए। एड्रेस यहाँ पे आपको जो देना है वो आपको आपका इंडिया का एड्रेस देना है। ये एड्रेस डिटेल भरिए यहाँ पे, पासपोर्ट का डिटेल यहाँ पे भरिए और नेक्स्ट कर लीजिए। मैं जल्दी से भर लेता हूँ तब तक। यहाँ में आपको एक चीज़ और गौर करना है, नंबर ऑफ एंट्रीज आपको सेलेक्ट करने हैं। दुनिया का एंट्रीज यहाँ पे दिया हुआ है, यहाँ पे दिया हुआ है मल्टीपल वैलिड फॉर 180 डेज। ओके, यहाँ पे लिया हुआ है मल्टीपल एंट्री 180 डेज। जहाँ तक मुझे समझ में आ रहा है ये है मल्टीपल एंट्री वैलिडिटी है 180 डेज और ये है मल्टीपल एंट्रीज विथ 365 डेज वैलिडिटी, लेकिन 180 डेज का स्टे पीरियड 90 और 90 का ये होगा, यही डिफरेंसेस होगा। तो ये आप ध्यान से सेलेक्ट कीजिएगा। मैं यहाँ पे ये वाला सेलेक्ट कर रहा हूँ। ओके, जब आप सेलेक्ट करेंगे तो फीस में कोई डिफरेंसेस नहीं आएगा। बाकी के डिटेल्स मैं भर लेता हूँ। ओके, ओके, ये सारी डिटेल्स मैंने यहाँ पे भर लिया है और इसके बाद मैं यहाँ पे नेक्स्ट कर लूँगा। नेक्स्ट करने के बाद ये देखिएगा यहाँ पे तीन चार प्रोसेसेस हैं, जैसे कि वीज़ा डिटेल मैंने भर दिया है, स्पॉन्सर डिटेल भर दिया है, एप्लीकेंट डिटेल भर दिया है। अब मैं लास्ट पेज में हूँ। ओके, जहाँ पे आपको यहाँ पे आप देखेंगे तो नॉर्मल वीज़ा नॉर्मल फ़ीस है और यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो लाउंज का फ़ीस है। नॉर्मल फ़ीस दस हज़ार चार सौ फोर्टी टू है और लाउंज का फ़ीस है fourteen thousand two hundred and fifty six. और यहाँ पे जो प्रॉब्लम्स मैं आपको बता रहा था, देखिए अपॉइंटमेंट बिल्कुल भी नहीं है, ना सेवनटीन को है, ना एटीन को है, नाइनटीन को है। ओके, सिक्सटीन तो वीक ऑफ ही है, ये क्रॉस मतलब अपॉइंटमेंट अवेलेबल नहीं है। ओके, यहाँ पे आप अगर डेट भी चेंज करेंगे, मान लीजिए ये देखिए डेट ही अवेलेबल नहीं है, यहाँ पे रमज़ान हॉलीडे भी है, सब कुछ दिखा रहा है, लेकिन डेट्स अवेलेबल नहीं है, मतलब ये अभी तक कॉन्फ़िगर नहीं हुआ है। तो ये एक इश्यूज़ हैं, हर जगह का दिखा रहा है, मुंबई का दिखा रहा है, बेंगलोर का, हर सिटी का दिखा रहा है। अगर यहाँ पे डेट अवेलेबल होगा तो आप उसे सेलेक्ट करेंगे और आपका फर्दर नेक्स्ट स्टेप में जाएगा। अभी चलिए मान लीजिए कि यहाँ पे डेट अवेलेबल होता है ना, यहाँ पे डेट अवेलेबल होता मुंबई का नॉर्मल में, मैं वो डेट को सेलेक्ट कर लेता। इसके बाद नेक्स्ट में जब मैं जाता, नेक्स्ट में जब यहाँ पे नेक्स्ट में जाके क्लिक करता तो वो हो जाता इस, इस प्रोसेस में जाता जहाँ पे अपॉइंटमेंट का डिटेल लिखा होता। वो जब अपॉइंटमेंट रिसिप्ट अगर जनरेट हो जाता है तो आपको उसे प्रिंट कर लेना है। मान लीजिए आपने प्रिंट नहीं करा है, आप भूल गए प्रिंट करना, तो यहाँ पे ऑप्शन है ऊपर, आप जहाँ पे जाके रीशेड्यूल रीप्रिंट भी कर सकते हैं। यहाँ पे रीप्रिंट में क्लिक करेंगे तो आपको अपॉइंटमेंट रेफरेंस नंबर मांगेगा, पासपोर्ट या फिर पासपोर्ट नंबर मांगेगा, वो सारे चीज़ आप यहाँ पे डाल के रीप्रिंट कर सकते हैं। ओके, तो ये तो था अपॉइंटमेंट कैसे लेना है। अब एक सवाल ये भी आता है कि क्या अपॉइंटमेंट लेना ज़रूरी है, बिना अपॉइंटमेंट का हम जा सकते हैं या नहीं जा सकते? तो यहाँ पे देखिए इनका जो एफ ए क्यू सेक्शन है, एफ ए क्यू के बारे में, फ्रीक्वेंट आस्क क्वेश्चन के बारे में एक डिटेल वीडियो में बनाऊंगा। यहाँ पे दस पंद्रह कुछ क्वेश्चंस दिया गया है, उसको मैं एक्सप्लेन करूंगा। यहाँ पे लिखा हुआ है कि आपको अपॉइंटमेंट लेना कोई मैंडेटरी नहीं है, लेकिन आप अपॉइंटमेंट लेंगे तो आपका उसी समय उसी टाइम में डेट में आपका सबमिशन हो जाएगा। अगर आप अपॉइंटमेंट नहीं लेंगे तो आपको इंतज़ार करना पड़ेगा उनके ऑफिस के बाहर कि कब स्लॉट्स अवेलेबल हैं नहीं है। तो अपॉइंटमेंट लेके ही आप जा सकते हैं। और एक सवाल आप लोगों के मन में ये था कि क्या बायोमेट्रिक्स ज़रूरी है या नहीं है। यहाँ पे तो क्लियरली लिखा हुआ है कि भाई बायोमेट्रिक्स तो ज़रूरी है, लेकिन कई लोग बोल रहे थे कि ज़रूरी नहीं है, तो मैंने उनको यही ईमेल करा है। ओके, देखते हैं कब उनका जवाब आता है। जब जवाब आएगा तो मैं आपको बताऊंगा। तो मान लीजिए आपने वीज़ा एप्लीकेशन सबमिट करने के लिए अपॉइंटमेंट लिया, वहाँ पे जाके सबमिट कर दिए, तो यहाँ पे आप ट्रैक कर सकते हैं। ओके, ट्रैक करने के लिए अपना जो आपका रेफरेंस दिया हुआ है वो इंटर कीजिए, या तो आपका passport number, date of birth करिए, यहाँ पे आपको स्टेटस दिखा देगा कि क्या स्टेटस है। तो ये था, थोड़ा लंबा सा वीडियो हो गया है आप लोगों के लिए, लेकिन मैं कंप्लीट आपको नहीं दिखा पाया कि आ, कैसे अपॉइंटमेंट शेड्यूल होता है, क्योंकि डेट ही अवेलेबल नहीं है। अगर आपको ये अपॉइंटमेंट लेने में कोई तकलीफ हो रहा है डेट अवेलेबल होने के बाद, तो आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं, मैं आपके लिए अपॉइंटमेंट शेड्यूल करके दे सकता हूँ। ईमेल आईडी मैं अपना डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, एक बार आप चेक कर लीजिएगा। अगर आपने VFS के थ्रू अपना डॉक्यूमेंट प्रोसेस करवाया है तो काइंडली आप अपना एक्सपीरियंस शेयर कीजिए कमेंट में, ताकि बाकी लोगों को और मुझे भी पता चले। आज के लिए बस इतना ही। आप लोग अपना ख्याल रखिए। Thank you very much.